हेलो दोस्तों, R1 ACADEMY CLASSES में आप सभी का स्वागत है। मैं राजेश कुमार और आज हम लोग डिस्कशन कर रहे हैं class twelfth maths exercise 5.2 question number 8। तो क्वेश्चन नंबर है 8 का, यहाँ पे cos square root, cos square root x, ठीक है। तो इसको हम लोग आज डिफ्रेंशिएट करेंगे विथ रिस्पेक्ट टू एक्स। इसका डिफ्रेंशिएशन होगा एक्स के रिस्पेक्ट में, तो यानी y is equal to क्या दिया है, y is equal to है cos अंडर रूट x, ठीक है। तो एक minute, cos under root x, ठीक है, differentiate, differentiate with respect to x, ठीक है। तो इस फॉर इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए हम लोग को cos x का डिफ्रेंशिएशन पता होना चाहिए, रूट एक्स का डिफ्रेंशिएशन पता होना चाहिए, और फंक्शन में फंक्शन का जो चैन रूल का डिफ्रेंशिएशन होता है वो पता होना चाहिए, ठीक है। तो cos x का डिफ्रेंशिएशन क्या होता है, माइनस साइन एक्स, और x पावर में n का होता है n x पावर में n माइनस वन, और चैन में क्या होता है, जो फंक्शन है उसको तो डिफ्रेंशिएशन करेंगे ही, उसके ऊपर उसके बाद जो उसमें जो फंक्शन है उसका भी डिफ्रेंशिएशन कर देंगे हम लोग। तो चलिए देखते हैं, d y by d x is equal to d by d x cos under root x, ठीक है। तो is equal to minus sine under root x into d y by d x under root x, इस तरह से लिखेंगे। फिर उसके बाद रूट एक्स का डिफ्रेंशिएशन करना है, तो रूट एक्स का डिफ्रेंशिएशन क्या होता है, इसको ध्यान से समझिएगा, minus sine root x into one by two into x के पावर में माइनस वन बाई टू, ठीक है। माइनस वन बाई टू कैसे आया, one by two minus one by one by two को जब हम माइनस वन से करेंगे तो ये कटेगा, तो one minus one by two आ जाता है, ठीक है। तो अब इसको लिखना है क्या, देखिए यहाँ पे minus sine root x into one by two root x, तो इसको हम लोग लिख देंगे क्या, minus sine root x by two root x, किसका डिफ्रेंशिएशन हो जाएगा, d by cos root x का डिफ्रेंशिएशन होगा minus sine root x divide by two root x. तो ये था क्वेश्चन नंबर 8 का डिटेल एनालिसिस। तो इसको देखिए, प्रैक्टिस कीजिए, रिवीजन कीजिए। Thank you.